Himachal Pradesh सरकार लोगों को बेहतरीन सड़क सुविधाएं उपलब्ध करवाती है ताकि लोगों को परेशानियों का सामना न करना पड़े। इसी के चलते तीसा मंडल के अंतर्गत आने वाले कोटी से चकलू के आनी मार्ग पर सड़क के चौड़ीकरण का कार्य शुरू हो गया है, जिस पर लगभग 18 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। बता दें कि 23 किलोमीटर लंबे इस मार्ग पर पैराफिट, क्रैश बैरियर, पुलिया सहित सड़क को चौड़ा किया जाएगा। पिछले काफी लंबे समय से इस मार्ग को बेहतर करने की मांग की जा रही थी, लेकिन सरकार ने अब इस मार्ग का काम शुरू किया है। कई बार बरसात के मौसम में पुखरी के पास मार्ग बंद हो जाता है, जिस कारण काफी दिक्कतें होती है। जबकि कोटी चकलू के आनी मार्ग का कार्य पूरा हो जाएगा तो चुराह और सलूनी के लोगों की दिक्कतें भी आसान हो जाएगी और वे भी बिना समय गवाए जल्दी ही चंबा पहुंच जाया करेंगे।
ये जो कोटी से क्यानी सड़क अपग्रेडेशन का कार्य चल रहा है, ये लगभग 23 किलोमीटर जो सड़क है उसका उन्नतिकरण होना है, जिसमें इसका वाइडनिंग होनी है, रोड की कटिंग होनी है, साथ ही साथ क्रैश बैरियर लगने हैं, रिटेनिंग वाल लगनी है, कुछ पुलियाँ बननी है और इसको सभी को पूरी लेंथ को जो है टार्ड किया जाएगा, पक्का किया जाएगा। इसमें लगभग 7-8 पंचायतों को जो है डायरेक्ट फ़ायदा होगा। बाकी इनकेस अगर चंबा तीसा रोड किसी कारण से बाधित होता है तो उस समय इस रोड को जो है अल्टरनेटिव रोड के रूप में भी उपयोग किया जाता है, जो कि सलूनी और तीसा की सभी पंचायतों को इसका डायरेक्ट इनडायरेक्ट बेनिफिट मिलेगा। इसका जो कार्य है वो लगभग 18 महीनों में पूरा किया जाना है। अभी मार्च में ही इस कार्य को अवार्ड किया गया था, तो अभी इस महीने तक इसको 15% जो कार्य हमने पूर्ण कर लिया है। ये लगभग 18 करोड़ का कार्य है, जिसको कि 23 किलोमीटर सड़क को पक्का करके उसके उपरांत 5 साल इसकी मेंटेनेंस भी ठेकेदार के द्वारा ही की जाएगी।
आपको बता दें कि इस मार्ग के चौड़ीकरण का कार्य 15% तक हो चुका है। इस 23 किलोमीटर मार्ग पर 18 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे, जिसके चलते दो विधानसभा क्षेत्र के लोगों को सुविधा मिलेगी। पंजाब केसरी टीवी के लिए चंबा से मंजूर पठान की रिपोर्ट।